दोस्तों, अगर आप सर्दी, खांसी, जुकाम से परेशान हैं तो आज के वीडियो में एक ऐसा घरेलू नुस्खा शेयर करूँगी जिससे, जिसे पीने मात्र से ही आपकी ये जो समस्या है सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की, वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही पुराना नुस्खा शेयर कर रही हूँ। हो सकता है आप ये नुस्खा पहले भी जानते हो, लेकिन आपको करंटली याद ना आ रहा हो और आप सर्दी, खांसी, जुकाम से परेशान हो। बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, घर की चीज़ों से बड़ी आराम से ये नुस्खा तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूँ आपकी दोस्त Shruti Gupta और आज का वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाला है, इसलिए पूरा देखना है, स्किप मत करना, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना और पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो। तो चलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ एक देसी काढ़ा। दोस्तों, ये जो काढ़ा है, अगर आप इसका सेवन करते हैं तो पहली बार में आपकी जो सर्दी, खांसी, जुकाम है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। दोस्तों, इस काढ़े का सेवन घर के हर सदस्य कर सकते हैं, चाहे वो बच्चे हों चाहे वो बुजुर्ग हों। तो चलिए दोस्तों, हम लोग ये काढ़ा बनाते हैं। दोस्तों, इस काढ़े में जो भी इस्तेमाल मैंने किया है वो बहुत ही आसानी से आपको अपने किचन में मिल जाएगी। साथ ही इन सारी सामग्रियों की जो बेनिफिट्स हैं वो भी मैं आप लोग को बताती चलूँगी। तो चलिए हम लोग ये काढ़ा बनाते हैं। तो तुलसी और मिश्री के काढ़े बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक पैन चाहिए। जी हाँ, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं और इसमें हम लोग डालेंगे दो कप पानी। जी हाँ, मैं एक कप काढ़ा बनाऊंगी, इसलिए हमें लगभग दो कप पानी डालना है। ये हल्का सा गर्म हो जाए और उसके बाद इस पानी में हमें कुछ चीज़ें ऐड करनी है। तो हम लोग देख लेते हैं कि क्या चीज़ें आपको ऐड करनी है। तो सबसे पहले हमें लेना है तुलसी, जो आपको बड़ी आसानी से मिल जाएगी। लगभग सारे हिंदू के घर में आपको तुलसी मिलती है। यहाँ पे मैंने छः से सात पत्ते ले लिए, साथ ही मैंने तुलसी के बीज भी ले लिए क्योंकि मुझे बीज हटाने थे तुलसी के। तो ये बीज भी काफ़ी बेनिफिट्स बेनिफिशियल होते हैं, तो मैंने तुलसी के बीज ले लिए हैं। दोस्तों, तुलसी क्या करता है, हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है और इसके औषधीय गुण के कारण इसे जड़ी बूटियों की रानी और जीवन के लिए अमृत भी कहा गया है। दोस्तों, ये एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल भी होती है। तो आपको तुलसी के पत्ते लेने हैं, साथ ही आपको लेनी है चार लौंग। दोस्तों, लौंग में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज पाई जाती है और ये बलगम को हटाने का काम करता है, साथ ही हमारे शरीर को गर्माहट भी देता है। तो हमने यहाँ पे लगभग चार लौंग ले ली है। इसके साथ हम लोग लेंगे मिश्री। दोस्तों, अगर काढ़े में आप मिश्री का प्रयोग करते हैं चीनी की जगह, तो ये ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। जी हाँ, आप चाहो तो मिश्री की जगह शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप अपने स्वाद के अनुसार एक से डेढ़ चम्मच मिश्री ले सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मीठा मत करिएगा। साथ ही हम इसमें लेने वाले हैं चार से पाँच काली मिर्च। दोस्तों, जो काली मिर्च होती है वो वात और कफ को ख़त्म करती है, साथ ही ये गले को गर्माहट देती है और गले को साफ करने का काम करती है। दोस्तों, अदरक की तासीर गर्म होती है और इसके सेवन से शरीर में गर्माहट बनी होती है और गले में जो रोग होते हैं उनको ख़त्म करने में ये हेल्प करती है। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक इंच अदरक लिया था, उसको कस लिया है। और अब हमें लेना है नमक। नमक आपको एक से दो पिंच ही लेना है।
दोस्तों, नमक की तासीर गर्म होती है और गले के इन्फेक्शन को दूर करता है। साथ ही दोस्तों, नमक में एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज पाई जाती है और ये संक्रमण से लड़ने में हमारी हेल्प करता है। दोस्तों, ये सारी सामग्री हम क्या करेंगे, जब हमारा पानी हल्का सा गर्म हो जाए इसमें डाल देंगे और इसे ढककर हमें लगभग पाँच से दस मिनट इसे पकाना है। पाँच से दस मिनट इसके लिए कहेंगे कि ये जो पानी है वो लगभग आधा हो जाए। जो हमें गैस का फ्लेम रखना है वो मीडियम रखना है, ना बहुत तेज़ करना है और ना ही बहुत धीमा करना है। तो दोस्तों चलिए इसे ढककर हम लोग पकाते हैं। दोस्तों इसे लगभग पाँच से दस मिनट मैंने पकाया है और आप देख सकते हैं जो पानी है वो आधा रह गया है। दोस्तों काढ़ा बन के तैयार है। अब हम इसे छान लेंगे। दोस्तों इस काढ़े को पीने से आप तुरंत देखेंगे आपको सर्दी खांसी जुकाम में बहुत राहत मिलेगी। आपके शरीर में एक गर्माहट पैदा होगी। अगर आप संक्रमण के रोग से परेशान हैं, वायरस वगैरह से, तब भी अगर इसका सेवन कई बार दिन में करते हैं तो वायरस वगैरह संक्रमण वगैरह खत्म हो जाएगा और आपको काफ़ी हद तक राहत मिलेगी। दोस्तों इस काढ़े को घर का कोई भी सदस्य, चाहे वो बच्चा हो चाहे वो बुजुर्ग हो, सभी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप काढ़ा डेली पीते हैं तो इससे क्या होगा, आपका पाचन तंत्र मजबूत होगा, आपका पेट भी साफ रहेगा। बहुत सारे रोग हैं जैसे डायबिटीज़ है और ब्लड प्रेशर है, इसमें भी काढ़ा बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। दोस्तों तुलसी और long, kali mirch ये घर में बड़ी आसानी से मिलती है और औषधि के रूप में वर्क करती है। तो दोस्तों आप ये काढ़ा बना के ज़रूर पीजिएगा। और हाँ दोस्तों, अगर इसका रेगुलर सेवन करते हैं तो ये आपके वज़न घटाने में भी आपकी हेल्प करती है। तो दोस्तों इस काढ़ा को ज़रूर बना के पीजिएगा और इसको पीने के बाद क्या इफ़ेक्ट रहा है मेरे साथ, मेरे व्यूवर्स के साथ कमेंट्स बॉक्स में जरूर शेयर करिएगा। दोस्तों आज का वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने परिवार के सदस्यों, मित्रों के साथ शेयर करिएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। एंड हाँ, पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो। मैं इसी तरह के यूजफुल वीडियोस आप लोग के लिए लाती रहती हूँ। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।